असलाम अलेकुम बिस्मिल्लायरायमानी रहीम आज बना रहे हैं दही बड़े रमजान के स्पेशल दही बड़े हैं इसके लिए चाहिए हमें यह बेसन है चने काटा यह देखिए मैं इसमें बॉल में दाल ली हूँ और हब इसमें दालेंगे हल्दी पॉडर अधा चमच अध इसके अच्छा अठाउ बैटर बना लेंगे ना कार ना पतला यहीं बीधियूम बैटर बनाएंगे इसको जתना पानी लगागा उतना थोड़ा थोड़ा पानी दालते हुए इसको हम बैटर बना लिए देखिए बैटर बन चुका है अग्या के स्मूथ होना चाहिए ल्र नहीं बनना चाहिए अब हम पैन रखेंगे उसमें आइल डाल कर गरम करेंगे आइल अच्छी तरीख से गरम हो जाना चाहिए अब आइल अच्छी तरीख गरम हो चुका है इसमें हम एक स्पून से इसके बड़े डाल देंगे यह देखिए इसे तरीख से आप लोग नहीं बड़े के लिए बड़े बना लेंगे अब यह करके डालते जाएंगे और अच्छी तरीख से इसको फ्राई कर लेंगे अब यह हो चुका है अब हम दही बनाने के तयारी करेंगे दही बड़ों के लिए दही है इसको मैं ग्रेंडर जाम में दाल कर पीछ ली हूँ और इसमें हम नमक आट करेंगे आपके स्वाद अनुसरा अपना मक डालीजिए अब हम इसमें डालेंगे एक कोतमीर पुदीना और हरी मिर्चे है तीन चार एक बंज कोतमीर एक पर्ज पुदीना हाई इसको डाल देंगे इसको में लालेंगे अब यह देखे हमारे बड़े बन चुके हैं इसको मैं नेकाल लूँगी अब अच्छे तरिक्रे से लाल हो चुके हैं अब इसको हम टेर्ट दही में डाल देंगे आप लोग भी इसी तरिक्रे से बनाएए जो बहुत ही लजीज बहुत मज़ेदार नहीं बड़े बनेंगे यह इसके बाद मैं और एक बार दाल रही हूँ आपके हिसाब से आप कितने आदमी है उतने हिसाब सब बना कर डाल लीजिए यह देखिए मैं दूसरी बार डाल रही हूँ अच्छी तरीखे से लाल होने के बाद इसको भी निकाल लेंगे अब हम इस कित बगार की त्यारी करेंगे दही बड़े की एक चमच तेल डालने के बाद जीरा अट करेंगे एक चमच चाई की समच से और राई डालेंगे आदा चमच उसके बाद हम डालेंगे करिया पक थोड़ा लाल होने के बाद डालेंगे जीरा राई अब करिया पक डालेंगे फिर सावित लाल मिर्चे डालेंगे फिर हल्दी डालेंगे मिर्चे लाल हो चुकी है फिर हल्दी डालेंगे अब हमारे दही बड़े के अंदर इसको डाल देंगे अब यह देखिए अच्छे तरिखे से हमारा बगार हो चुका है यह दही बड़ों के अंदर दही डाल दी हूँ और भेग चुके हैं जो बगार दाली हुमें उसको भी आट कर देंगे यह देखिए कितना कलरफूर हमारे दही बड़े बन चुके तयार हैं इतना लजीज हैं इतने मज़ेदार हैं उसके खुछवई बहुत अच्छी आ रही है आप लेको बना के टेश कर रखाईए मसंदा है तो लाइक और शेर कीजिए सब्क्राइब कीजिए डिशॉट कर च